Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. Student, आज का हमारा टॉपिक है 2021 के सभी अंतरिक्ष मिशन, जो कि करंट का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए for NTPC, Group-d, SSC, CHSL, MTS, bank and other competitive exam. So video देखते रहिए लास्ट तक। टॉप 20 क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ। एक क्वेश्चन होगा जिसका आंसर आप सभी को करना होगा कमेंट बॉक्स में। फ्री PDF के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, Exam Topper. और वीडियो यदि आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन, नासा का मार्स 2020 मिशन 18 फेब 2021 को मंगल ग्रह पर किस क्रेटर पर लैंड किया? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा Jezero crater. Okay, option number C. देखिए जो नासा का मार्स मिशन था, 2020 का जो मार्स मिशन था वो 18 फरवरी 2021 को मंगल ग्रह के जेजेरो क्रेटर पर जो है लैंड किया है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। अब देखिए बात यहाँ पर नासा की की गई है, तो ये जो नासा है ये अमेरिका की एक स्पेस एजेंसी है जिसकी फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration, जिसको 29 जुलाई 1958 को स्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में और नासा के जो अध्यक्ष हैं वो है स्टीव जुर्जिक, याद रख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश दुनिया की पहली लकड़ी से बनी सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेज रहा है? देखिए जो सैटेलाइट है वो लकड़ी से बनी हुई है, तो वो दुनिया की पहली सैटेलाइट है जो कि लकड़ी से बनी है। तो कौन सा देश है जो लकड़ी से बनी सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेज रहा है? तो right answer option number B हो जाएगा जापान। देखिए जो जापान है ना, ये जो है लकड़ी से बनी सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेज रहा है। जापान की यदि मैं बात करूं करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जापान की जो कैपिटल है वो है टोक्यो। प्राइम मिनिस्टर है योशिहिदे सुगा और जापान के जो राजा हैं, जो सम्राट हैं, वो है नारुहितो, और नारुहितो जापान के 126वें सम्राट हैं, ये भी आपने याद रख लेना है। करेंसी की यदि बात की जाए तो जापानी येन जो है ये करेंसी है जापान की। नेक्स्ट है, चीन का कौन सा मार्स मिशन 10 फरवरी 2021 को मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचा? तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? Tianwen 1, option number A हो जाएगा राइट आंसर, याद रख लेना है। देखिए जो तियानवेन 1 है ना, ये चीन का एक मार्स मिशन है जो कि 10 फरवरी 2021 को मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचा। अब बात यहाँ पर चीन की की गई है, तो चीन की करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यदि बात करूं तो चीन की कैपिटल बीजिंग है। प्राइम मिनिस्टर सॉरी प्रेसिडेंट जो है चीन के वो शी जिनपिंग है और चीन की जो करेंसी है वो रेमिनबी है, रेमिनबी याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने फतेह 1 रॉकेट को लॉन्च किया है? तो फतेह 1 रॉकेट को लॉन्च किया गया है पाकिस्तान के द्वारा, भारत का पड़ोसी देश। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर पाकिस्तान। पाकिस्तान की यदि बात करूँ तो इस्लामाबाद है पाकिस्तान की कैपिटल, इमरान खान है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और आरिफ अलवी हैं प्रेसिडेंट, और पाकिस्तानी रुपया जो है वो पाकिस्तान की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गगनयान मिशन 2022 की मिशन डायरेक्टर कौन है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इवन सभी के सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सो ललिता अंबिका जो हैं ये मिशन 2020 गगनयान मिशन 2020 की मिशन डायरेक्टर हैं, ऑप्शन नंबर ए। देखिए जो गगनयान है ये भारत का एक मानव युक्त अंतरिक्ष यान है, याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, यूएई का कौन सा मार्स मिशन मंगल ग्रह की कक्षा में 9 फरवरी 2021 को पहुंचा? तो right answer option number B हो जाएगा, होप मिशन। देखिए जो होप मिशन है ना ये यूएई का एक मिशन है, यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात का एक मार्स मिशन है जो कि 9 फरवरी 2021 को मंगल ग्रह की कक्षा में पहुंचा। अब बात यहाँ पर यूएई की की गई है, यानी यूनाइटेड अरब अमीरात की, तो इसकी कैपिटल अबू धाबी है। प्राइम मिनिस्टर की यदि मैं बात करूं तो वो है मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, और ये प्राइम मिनिस्टर होने के साथ साथ वाइस प्रेसिडेंट भी हैं यूएई के, और प्रेसिडेंट जो है वो है खलीफा बिन जयाद अल नहयान। यूएई की जो करेंसी है वो यूएई दिरहम है, याद रख लेना है आप सभी को। नेक्स्ट है, चंद्र मिशन के लिए कौन सा देश बेयर सीट टू मिशन की योजना बना रहा है? तो राइट आंसर इजराइल यहाँ पर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। जो इजराइल देश है ये जो है चंद्र मिशन के लिए बेयर सीट टू मिशन की योजना बना रहा है। इजराइल की बात की जाए तो जेरूसलम कैपिटल है इजराइल की। बेंजामिन नेतन्याहू जो है प्राइम मिनिस्टर हैं, रूवेन रिवलिन प्रेसिडेंट हैं, और इजरायली नई सेकेल जो है वो करेंसी है इजराइल की। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने याओगान थर्टी थ्री उपग्रह को प्रक्षेपित किया है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, चीन। चीन देश ने याओगान थर्टी थ्री को प्रक्षेपित किया है, option number B right answer है। और चीन की कैपिटल आपको बता चुकी हूँ बीजिंग, शी जिनपिंग प्रेसिडेंट और रेनमिनबी करेंसी। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2022 में भारत के पहले मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन का क्या नाम है? देखिए यदि आपने ध्यान दिया है तो मैं आपको बता चुकी हूँ गगनयान, और गगनयान जो है ये भारत का मानव युक्त अंतरिक्ष यान है, ये मैंने आपको बताया था। ओके, याद रख लेना है आप सभी को। देखिए बात यहाँ पर भारत की की गई है, यानी कि अपने देश की। तो भारत की कैपिटल जो होती है वो होती है न्यू दिल्ली, नॉट लखनऊ। कुछ लोगों को बड़ा ही कंफ्यूजन रहता है लखनऊ और दिल्ली में, तो दिल्ली भारत की कैपिटल होती है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं और रामनाथ कोविंद है प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट और करेंसी क्या है? रुपया है, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है, इसरो मानव मिशन के लिए।
इसरो, देखिए कॉमा होगा यहाँ पर, इसरो मानव मिशन के लिए विश्व स्तर पर मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र की स्थापना कहाँ करेगा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चल्लकेरे। चल्लकेरे एक कर्नाटक का शहर है, याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। और इसरो की यदि मैं बात करूँ तो इसरो जो है ये भारत की स्पेस एजेंसी है जिसकी फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसको 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को स्टेब्लिश किया गया था 1969 को। हेडक्वार्टर की यदि बात की जाए तो कर्नाटक के बेंगलुरु में जो है इसका हेडक्वार्टर है और के सिवन जो है वो अध्यक्ष है और के सिवन का फुल नेम होता है कैलाश वादिवु सिवन, याद रख लीजिएगा कैलाश वादिवु सिवन इनका पूरा नाम है। अगला क्वेश्चन है, नासा का आर्टेमिस मिशन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है चंद्रमा से। Right answer option number D हो जाएगा, याद रख लेना है। आर्टेमिस मिशन जो है ये चंद्रमा से संबंधित है और नासा का मिशन है। नासा के बारे में आपको बता चुकी हूँ, अमेरिकी स्पेस एजेंसी है, National Aeronautics and Space Administration. Okay, चंद्रमा की यदि बात की जाए तो पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है चंद्रमा, जो कि सौर मंडल का पांचवा सबसे विशाल प्राकृतिक उपग्रह है, ये भी आपको याद रख लेना है। और अंतरिक्ष में मानव सिर चंद्रमा पर ही कदम रख पाया है अभी तक। ओके, केवल चंद्रमा पर याद रख लेना है ये भी। और चंद्रमा का देखिए अपना प्रकाश नहीं होता, वो सूर्य से प्रकाश लेता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले वीडियो लाइक कर दीजिए यदि अच्छी लग रही है तो। अगला क्वेश्चन है, आर्कटिक एम सैटेलाइट को किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा रूस, यानी कि रसिया, ऑप्शन नंबर बी। और यदि मैं बात करूँ रसिया की तो रूस की जो कैपिटल होती है वो होती है मॉस्को और प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिशुस्टीन, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन और करेंसी है रूसी रूबल, याद रख लेना है। नेक्स्ट है, विश्व का वह पहला देश कौन सा है जिसने मंगल ग्रह का ऑडियो पृथ्वी पर भेजा है? तो right answer option number B हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका विश्व का पहला देश है जिसने मंगल ग्रह का ऑडियो भेजा है पृथ्वी पर, ऑप्शन नंबर बी याद रख लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमेरिका की यदि बात करूं तो कैपिटल है अमेरिका की वॉशिंगटन डीसी, प्रेसिडेंट है जो बाइडेन और वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस। करेंसी की यदि बात की जाए तो अमेरिकी डॉलर जो है करेंसी है अमेरिका की। नेक्स्ट है, नासा का सेफ्रेक्स मिशन किससे संबंधित है? स्फ्रेक्स मिशन तो ये संबंधित है आकाश गंगा एवं ब्रह्मांड निर्माण प्रक्रिया से, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नासा के बारे में आपको फर्स्ट क्वेश्चन में ही बता चुकी हूँ। अगला क्वेश्चन है, नासा का कौन सा रोवर हाल ही में मंगल ग्रह पर पहुंचा है? तो ये पहुंचा है Perseverance. Okay, option number A हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, हायाबुसा टू अंतरिक्ष यान किस देश से संबंधित है? तो देखिए ऐसे जो नाम होते हैं ना अजीब से, ये जापान या फिर चीन से ही होते हैं। तो right answer option number B हो जाएगा जापान। ओके, जापान के बारे में भी आपको बता चुकी हूँ। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने robot car Tiger X one launch की है? तो ये लॉन्च की गई है हुंडई के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। हुंडई की यदि मैं बात करूँ तो हुंडई को 29 दिसंबर 1967 को स्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर है साउथ कोरिया के सियोल में। चेयरमैन कौन है? तो चुंग मोंग कू जो है ये चेयरमैन है और प्रेसिडेंट और सीईओ हैं ली वॉन ही, याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्पेस एजेंसी ने किस देश का अमेजोनिया वन उपग्रह लॉन्च किया है? किस देश का अमेजोनिया वन उपग्रह लॉन्च किया है भारत की स्पेस एजेंसी ने? तो राइट आंसर हो जाएगा ब्राजील का। ओके, ये जो है ब्राजील का उपग्रह है अमेजोनिया वन, जो कि भारत की स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगर ब्राज़ील की यहाँ पे मैं बात करूँ तो ब्राज़ील की कैपिटल ब्राज़ीलिया होती है। प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सोनारो, वाइस प्रेसिडेंट है हैमिल्टन मोराउ और रियल जो है वो करेंसी है ब्राज़ील की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेस एक्स का पहला all civil orbital flight mission का क्या नाम रखा गया है? तो राइट आंसर यहाँ पर इंस्पायरेशन 4.0 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ओके, और स्पेस एक्स जो है यानी कि स्पेस एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजीज, इसको स्टेब्लिश 6 मई 2002 को किया गया था। इसके फाउंडर यानी कि संस्थापक हैं एलन मस्क। हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। सीईओ और प्रेसिडेंट कौन है? तो वो भी एलन मस्क ही हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, किस देश की स्पेस एजेंसी ने सनराइज मिशन की घोषणा करी है? तो ये करी है अमेरिका की स्पेस एजेंसी ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। एक क्वेश्चन जिसका आंसर आप सभी को करना है कमेंट बॉक्स में, किस स्पेस कंपनी ने एक ही प्रयास में विश्व में अब तक सबसे अधिक एक सौ सैंतालीस उपग्रहों का प्रक्षेपण किया है? इसका आंसर आप सभी लोगों को करना है कमेंट बॉक्स में। ओके, और आज की वीडियो यदि अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो लोग भी न्यू हैं। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए जिसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, Exam Topper. और टॉपिक सजेस्ट करते रहिए, मैं लाने की पूरी कोशिश करूँ करूँगी। आपको मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.